सिक्षा करांती लाएंगे हम आगे बढ़ते जाएंगे जोते जगा कर ग्यान की हम सब को राह दिखाएंगे इस वीडियो को लाइक करना शेर करना और अगर आप मेरे चैनल सिक्षा करांती पर पहली बार आए है तो मेरे चैनल सिक्षा करांती को ज़रूर सब्सक्राइब करना तो चलो शुरू करते हैं पेज नमबर 26 तो देखिए बच्चो पेज नमबर 26 पर क्या दिया है Read the flowing sentences निच्चे हमें कुछ sentence दिये एक, दो, तीन, चार इनको हमें read करना है पढ़ना है तो क्या दिया है A swan fell in front of him यहाँ पे यह जो fell है यह क्या है वर्ब है और वर्ब की second form दी हुई है आगे मैंने लिखी भी है इसकी first form क्या होगी फाल, फैल, फालन फाल, फैल, फालन यह इसकी तीनों form होती है तो यह वर्ब की second form है और sentence number two A swan did not fall in front of him तो देखिए यहाँ पे यह past indefinite tense में दिया हुए है और simple sentence है और यहाँ पे यह negative sentence बना दिया है इसको क्या बना दिया है negative यहनि कि ना वाला वाक्य है इसकी इंदी क्या होई A swan एक हंस fell in front of him उसके सामने गिरा एक हंस उसके सामने गिरा परन्तु यहाँ पे क्या बना A swan did not fall in front of him कि एक हंस उसके सामने नहीं गिरा तो यहाँ पे यह सदान वाक्य था यहाँ पे इसने क्या अगर दिया ना वाला वाक्य बना दिया यहनि कि negative बना दिया थार्ड में देखिए प्रिंस सिधार्थ took out the arrow यहाँ पे जो italic italic क्या होता है बच्चो जो थोड़ा सा तिर्चा दिया होता है यह italic word है यह क्या है verb है क्या यह verb है और verb की second form दी हुई है first form क्या होती है took की take तो यहाँ पे take की second form दे रखिए है प्रिंस सिधार्थ took out the arrow प्रिंस सिदार्थ ने राजकुमार सिदार्थ ने तीर बाहर निकाला arrow क्या होता है तीर और टुक आउट निकालना टुक आउट निकालना कि राजकुमार सिदार्थ ने तीर निकाला तुक आउट बाहर निकाला यहाँ पे प्रिंच सिधार्थ डिड नोट टेक आउट दा है राजकुमार सिधार्थ ने तीर को बाहर नहीं निकाला तो यहाँ पे एक चीज़ देखिए यहाँ वरब की सेगिन फोम है प्रंतु डिड के साथ वरब की फर्स्ट फोम हो जाती है जब डिड आता है तो इसके साथ में वरब की फर्स्ट फोम हो जाएगी यानि कि पहली फोम हो जाएगी इसी तरह यहाँ टुक यह वरब की सेगिन फोम है प्रंतु डिड के साथ क्या हुआ फर्स्ट होगी इसकी फर्स्ट फोम क्या होती है टेक टेक टुक टेकन यह होता है त the following sentences into negative यानि कि जो नीचे sentence दियो है इनको हमें negative में change करना है बदलना है write in your notebook और इनको हमें अपनी notebook में दिखना है तो दा किंग helped the poor, the bot she bought this pen last month we played hockey yesterday my brother wrote a letter I made a kite तो बच्चो बुक पे इतने space नहीं है कि हम इसको book पे कर सके इसलिए मैंने इसे आपके लिए page पे लिखा है तो चलो शरू करते है इसको negative sentence बनाना तो बच्चो ये पांचों जो sentence थे वो मैंने यहाँ पे लिख लिए है इनको हमें negative बनाना है the king help ये हमारी verb है जो verb की second form है जो second यहाँ पे second form दिए होती है उसको negative बनाने के लिए did not पलस वर्व की first form होजेगी तो उसको हम first कर देंगे the king यहाँ पे क्या हो जाएगा did not did not और helped की first form क्या होगी help the poor help the poor तो यह हुआ हमारा negative next sentence she bought this pen last month तो see अब देखिए यह क्या वर्व है वर्व की second form है तो first form क्या होगी by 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 bought तो यह second form है तो first form क्या होगी इसकी by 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 तो साथ में क्या हैगा did not c did not by this pen last month last month third है we played hockey yesterday we played तो इसमें वर्व क्या है बच्चो पलेट यह वर्व की second form है first form क्या होगी इसकी play first form क्या होगी play तो we played तो इसके negative बनाएंगे तो क्या होगा जो second form है इसकी जीगे did not plus first form we did not play play okay yesterday क्या होगी प्लेट की जीगे my brother wrote तो इसमें वर्व क्या है यह है वर्व की सेक्ड फों में रॉट तो इसकी फर्स्ट फोंग क्या होगी राइट तो my brother रॉट इसके जाए क्या हो जाएगा डिड़नोट राइट इसमें वर्व क्या है और इसकी फर्स्ट फोंग क्या होगी मेक आई डिड़नोट मेक ए काइट तो बच्चो जहां पर वर्व की सेग्ड फोंग होती है वह होता है मारा पास्ट डिवरेट टैंस और इसको नेगटिव बनाने के लिए डिड़नोट प्लस वर्व की फर्स्ट फोंग का प्रीयोग किया जाता है इसमें डिड़नोट का प्रीयोग होगा और साथ में फर्स्ट फोंग होगी तो यह मारा नेगटिव बन जाएगा तो बच्चो आज इतना ही यह जो मैंने करवाया है इसे आप अपनी कोपी पे करेंगे और इसकी फोटो अपने टीचर के साथ जरूर शेयर करने हैं तो बच्चों बाइबाइबाइब